वेलकम बेक फ्रेंड्स, वेलकम टाओर यूटीव चनल इंडियाबर.com आज हम लोग देखेंगे 11 अप्रेल का जो पेपर हो तक डी एमर से का उसका एक्जाम रिव्यू तो इस एक्जाम रिव्यू में हमने मैस के बहुत सारे क्वेस्चन आ गये थे लेकिन उसको कुछ कोस्टर को मैंने हटा दिया है क्योंकि उसमें प्रोब्लम अई आ रही थी कि वो तो डाटा सफिसिन नहीं दिया हुँ था और वो जो मैं कल्कुलेशन कर रहा था तो ना कोई option थे तो उसके अधर मैंने उसको निगलेक कर दिया है जो लगा कि सही है और जो अच्छा question है और जिनके जो option दिये गए है ज्यादा उसी को try किया हूँ इस मिलाने का और मैं English का भी एक question आज मिला है तो उसको भी दिखाऊंगा और बात करते हैं जिक्के का तो जिक्के का भी portion आपको मिला है और सीविल और जो maintainer के जो और electronics के जो बच्चे है उनका question हम को नहीं मिल रहा है इसलिए मैं नहीं देखा पा रहा हूँ तो आप उसके लिए complain ना करें और comment box में बार बार ना लिखते रहें कि maintainer और इसके बारे में बताएं ठीक है आगे जर्ते देखते हैं अचका वीडियो तो जोइन करें भी तक Facebook पेज को नहीं जोइन किया तो और follow करें सब्सक्राइब करें और पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं मारे चनल के वीडियो को तो सब्सक्राइब जरूर करें और mail बटन को प्रेस कर लें जिस तो आया हुवा फशले का वही देंट कर रहे हैं और कुछ बच्चे चेक कर रहा हम रहा कि हम कैसे हैं तो वो चेक करना बंद करें अपने को चेक करें पहले सबसे पहले मैं स्टार्ट इस यह थे थी ह्टॉड़ा hard word है दीक हो उनको नो हम् broken मेरे तरफे और जहां तक एक और पर्ब्लम आ रहे है कि हिंदी में ठीक है तो मैं इके बढ़ लिखता हूँ इंग्लीज में लेकिन आपको सम्झा रहा हूँ और तो हीन तो इसे कोई पर्वलम नहीं होना चाहिए जैसे कि अब आपको दिया हुए सेरसा सूरी टॉम तो आपको पता होगा कि सेर सा सूरी का मकवरा कहा है तो सासाराम में है तो आप तो यह हिंदी में समझी रहे हैं लेकिन आप लोग बार बार बोलते हैं कि हिंदी में गुरू जी हिंदी में सर जी तो यह अच्छी नहीं लगता है मेरे को तो ठीक है यह चले देखते हैं तो सबसे पाईला question था तो उसका है जो Tom बनाया था, bir ना होता है, तो ये है आपके टांसाराम में और आपके है friends, तो ये आपका का बिहार में, ठीक है? कहां है, Vihari में तो यह आपका, आपको मैंने बताया था, एक मैंने जो वीडियो बनाया था, तो वो इस question से ही कुछ related है, उसमें यह question था, तो उसी से समझो यह लिया गया है, कि who played negative character in movie पदमावत, तो और मैं बताया भी था, कि जो क्या होता है, कि जो current scenario चलते रहता है, current अभी चल रहा है, ज इगारा को जो paper होते हैं, तो imperial bank of India was transformed into which bank, ठीक है, तो यह आपका HBI है, और इसका अगर date का करना है, तो आप इसको search कर सकते है, Google कर सकते है, वहाँ ते आपको इसका date भी मिल जाएगे, जैक, China defeated by Japan in, आपको बताना है कि China defeated by Japan को किसमें, तो आपका year है, वो था 1895, ठीक है, एक difference एक ऐसे ही लिखाता है, लाल के ला रेटफोर्ट वाज built by, तो यह अगर पुछता है कि built by, तो यह दिल्ली वाल जो रेटफोर्ट है, उसको साज आने बनाया था, अगर यह आगरा गरेटफोर्ट राता, तो आप वो दूसरा answer होता है, ठीक है, लेकिन यह मैं दिल्ली ले हो गया था, यह सितंबर से हुआ ठीक है, अगर इस तरह से एक बोलता है, तो हो होगा आपका 370, ठीक है, और मैं देखो बताया था, काजी रंगा नेशनल पार्क जो फंस दिल्ली जो पुछन आया था, और तो बताया था, कि नेशनल पार्क से वाल लेप से चुर्शन पू पूछा गया है, तो यह आपका केरला में है, तो इस तरह से आप ऐसे वाले कोश्चन को जरूर पढ़ने और याद करने क्योंकि पूछ सकता है, तो आपके एक नंबर यहां से चांसे हैं, एक और कोश्चन था, बहुत यह अच्छा कोश्चन था, वेरी इंपोर्टेंट को आपको पता है, कोई डाउट नहीं होगा, मेजर ध्यांचन जिनको होके का जादुगर भी का जाता है, और यह स्पोर्टेंट है, आपके बनाया जाता है, 29 अगस्ट को, ठीक है, तो यह इस तरह से जिके कोश्चन थे, और आपको कोशिश करें, अगर कोश्चन देते हैं, तो आपके पास option है, तो option भी provide करने का कोशिश करें, जिससे असानी होता है, फिर एक question है, यहाँ पर आपका question दिया हुए, 10 है, 105, 18 है, फिर आपका next time fight करना है, और यह जो दिये हैं, दो option दिये हैं, ठीक है, तो यह दो option में से आपको choose करना है, तीसरा option आपके पास नहीं है तो आइए देखते हैं, इसको कैसे हमों solve करते हैं, तो इसको solve करने के लिए यह आपका analogy का question है, ठीक है, आप इसको ना सोचे कि ratio proportion इस तरह से ना सोचे, तो इसको सबसे पहले करने से क्या करना है हमको, यहाँ पर आगर आप 10 का square करते हैं, और फिर उसके बाद 10 by 2 करते हैं, ठीक है, तो 10 का square कितना होता है, 100 हो जाता है, फिर अगर 2 से divide करते हैं इसको, तो 5 हो जाता है, तो कितना हो जागा, 105, ठीक है friends, यहाँ पर आगया, अब उसी तरह से मिस को करेंगे, फिर उसके बाद देखेंगे क्या करेंगे, 18 का करेंगे, sorry friends, 18 का करेंगे, तो 18 का square अगर क से divide करते हैं, तो किता है, 9, तो यह जो total आपका होता है, वो क्या हो जाएगा, 333, ठीक है, 333, तो यह आपका 3, जो आपका answer है, यह होगा, यहाँ पर आपका 333 answer हो जाएगा, ठीक है friends, एक और question था, 86, 48, 96, और next term आपको find करना है, तो इसमें क्या करना है, कि आगर आप करते हो, तो कितना हो जाता है, 54, यहाँ पर जो 54 आपका answer हो जाएगा, ठीक है, बहुत easy question आ रहते हैं, यह question, यह exact question हो, हमको तो नहीं रखता है, कि सही से question लिखा गया है, नहीं तो अगर दिया गया है, तो कुछ इसमें mix किया गया अपने तरब से, यह try करता हूँ, तो यह question था, यह seller mix, रूपीज 21.60 rice and 17.10 rice in some ratio, यह तो आपका ratio proportion से question आ गया, allegation, sorry, allegation और mixture थे, ठीक है, तो allegation और mixture कैसे solve करते हैं, आपको याद होगा, मैंने एक वहत पहले वीडियो भीनाया था, उसमें बताया था concept कि कैसे उसको easily solve करते हैं, कैसे इसको easy बनाते हैं, ना आपको क small term राता है, तो इसमें सबसे small term देखें, यह में 3 दिया हुआ है, सबसे small term क्या है friends, यहाँ पर 17.10 है, फिर उसके बाद जो बड़ा term में वो कौन सा है, आपका 21.60 है, यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं, 71.0, फिर उसके बाद यहाँ पर लिख देते हैं, 21.60, ठीक है, और यहाँ पर लिखते हैं, 18.90, यह इसको इसलिए लिखते हैं, क्योंकि यह जो दोनों के बीच में lies करता है, उसको हम लोग middle में लिखते हैं, ठीक है, अब क्या करते हैं, कि यहाँ से और यहाँ से, इसको minus करेंगे इसमें से, यानि कि बड़ा वाला को minus करेंगे, ठीक है, sorry friends, बरे मले से क्या करते हैं, कि minus करके यहाँ लिखते हैं, और फिर यह जो है, इसको यहाँ minus करते हैं, तो यहाँ लिखते हैं, ठीक है, और उसके बाद आपका ratio हो जाता है, यह इसका हो जाता है, यही concept आपका, तो अगर आप 18.90 और 17.0 का difference लेंगे, तो कितना आ जाएगा 2.8, ठीक है, अब उसी तरह से 21.60 में से 18.90 मैनस करेंगे, तो कितना जाएगा, 2.7, ठीक है, तो वह अगर आपका option डाता है, तो यहाँ पे इतना में यह आप चेक कर लेते हैं, 2.7, 1.8 दिया हुआ है, कि क्या दिया हुआ है, तो उसके धार पे आप इससे और आगे कर सकते हैं, कि क्या, तो वो देखके आप इसको solve कर सकते थे, ठीक है, आगे चलते है, एक question इस तरह से दिया हुआ था, आपका दिया हुआ है, A, B, अगर सही question है, तो क्योंकि मैं एजाम नहीं देने क्या हूँ, आप लोग हैं, और जो question प्रोवाइड कि हैं, उसी कजार पर बन जाएगा आपका, यह बन जाएगा 2A, प्लस 2B, प्लस 2C, अब 10 को, 12 को, 15 को भी हैट करेंगे, तो आप कितने बन जाते हैं, 37, ठीक है, फिर यहां से क्या करते हैं, तो कॉमन ने लिए, A, प्लस, B, प्लस, C करते हैं, और फिर आपका 37, ठीक प्रेंस, और अब A, प्लस, B, प्लस, C को, वैलू निकालते हैं, तो यहां से अगर आप कल्कुलेट करते हैं, इसको, तो आपका बन जाता है कितना यह, 18.5, तो आपका जो एंसर होता है, यहां पर कितना होता है, 18.5, ठीक है फ्रेंस, एक और कोस्टन था इस तरह से दिया हुआ, और इनको प्रिंती न 7x, 17x, माइनस 38, क्या है, इसको solve करना है, तो इसको हम लोग solve 2 method से कर सकते हैं, सबसे पहला method देखते हैं, तो इसको तोड़ने आता होगा आप लोग को, इससे बताने की जरूरत नहीं, इसको हम लोग तोड़ते हैं, और multiple आई करने पर किसना आना चाहिए, आपका 38 आना चा तो इसको multiply करते हैं, कितना आज़ता है, तो इसमें हो जाएगा, आपका 90x, प्लस 2x, माइनस 38, ठीक है, यहाँ से देखने, 90x अगर करेंगे, और यह plus 2 करेंगे, तो आपका 17 आ जाएगा, ठीक है, और इसको multiply कर देंगे, तो आपका 38 भिया जाएगा, ठीक है, अब इसको हम लोग, bracket में लेते हैं, common लेते हैं, एक्स को, और तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स माइनस, यह हो जाएगा, आपका 19, ठीक है, फिर वहाँ पर इसमें कितना common लेते हैं, 2 common लेते हैं, फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ एक्स हो जाएगा, और फिर यहाँ पर क् सब्सक्राइब कर देंगे तो इस तरह से ऊपर में चलता चला जाएगा तो एक स्क्राइब को एक स्क्राइब बन जाएगा ठीक एक स्क्राइब यह आपका उसते भी बन जाएगा ठीक है यह अपका इसमें क्या करना है कि इसका वैलू याद रखना अपको सबको अगर इसका अगर वैलू याद है पुछ नहीं करना है और इसका निकर जाएगा है तो आपके असानी से हो जाएगे तो चलिए जी देखते हैं इसको क्या करते हैं तेन 30 का जो वैलू होता है आइधिंग कि 1 रूट 3 होता है फिर जो होता है और प्लस कॉट 30 का जो होता है रूट 3 होता है और इंटू आपका 60 का होता है 2 ठीक है अब हम इसको मिल्टिप्लाइ कर देंगे तो कितना जाएगा 1 रूट 30 वन वाइड रूट 30 वन वाइड रूट 3 प्लस तू रूट 3 ठीक है अगर आपको आप्समें यहीं तक दिये हैं तो यहां तक ही करेंगे इसके आगे दिया हुआ तो आप संदे का इसको सॉल्व कर सकते हैं तो इस तरह से मैस के थे ठीक है इंगलिज का बात करते हैं तो आज कोई question specific नहीं मिला है कि कितना question आया है लेकिन आपको जैसा पता है कि active passive आपके आते हैं और अभी तक जितने मैंने रिव्यू किया है 8 से 10 question तक active passive के पूछे जा रहे हैं तो आप भी इसको prepare करके जाए डिरेक्ट से indirect speech का भी कोई पता नहीं है कितना पूछ सकता आप तो एक आया था है कि पूछे थे फेस्बूप पे कि सर जो इंगलीज का है वो कौंण को सा topic कर लें तो जो मैं यहां पर topic लिखा हूँ वो आप कर लें तो आपका अच्छा प्खाता इसमें attempt हो जाएगा ठीक है अगर आप 40 to 50 के बीच में attempt करते हैं तो यह बहुत ही असानी से प्री पोजिशन भी देख लें अस्पेलिंग चेक तो आपको कुछ से करना होगा इतना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको सही होगा तो आगे देखते हैं एक कोशन पूछा गया था यह आपको प्री पोजिशन लगाना था इसमें से टेल माई फ्रेंड गोजिए और ना हम ये अपनना कार देखते हैं प्रैंप सब्सक्राइब कर देल मुंद धुस्देंग आपको सीक्ःसे सब्सक्राइब हो नहीं मुंद धिकर साथ में तून Based On Beny किसी के क्रेखर का सवाल है और उनको आपको यान ट्राउन करना है तो आप मैं पोन كुंड जानते हैं वही और भी भीजे नहीं जानते हैं नहीं बेजे कोई दिक्क नहीं है बोल गया है ठोल देंप और जो टेकनिकल वाले की बात है तो टेकनिकल वाले स्टुन कोसें्ट कोसें भीकशें नहीं है और उनका मैं एक दिन पूरा टेकनिकल कोसें से मरे मैं सोच रहाएं किशारऋ कि कल आपके साम तक 3 बोजे तक मैं टेकनिकल का ऐस क्षोशन को कहीं से इकठा करक Krbyach अप्लोट कर दूँगा इसको ठीक है तो बने रहे हमारे चैनल के साथ और अभी तक सब्सक्राब नहीं के तो सब्सक्राब कर लें वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें थैंक्स पर राचिंग मैं वीडियो फॉलोव करें फेस्पूप पर ट्विटर पर इंस्टाग्र पर चैनल झाल